Hello friends, welcome back to the another video. आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे हम kali linux 2022.4 को VirtualBox के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली टेक रिलेटेड वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बहुत बहुत thank you, हमारे वन के सब्सक्राइबर्स का गोल कंप्लीट हो चुका है और बहुत ही जल्द हमारा चैनल मोनेटाइज भी होने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना फायरफॉक्स को ओपन कर लेते हैं ताकि हम अपनी आईएसओ फाइल और VirtualBox का INSTALLATION फाइल को डाउनलोड कर पाएँ। तो सिंपली हम फायरफॉक्स ओपन करने के बाद टाइप करेंगे KALI LINUX। तो आप देख सकते हैं हमारा कुछ ऐसा लिंक ओपन होगा। तो यहाँ पे हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, डाउनलोड गेट काली वाले पे। तो उस लिंक पर जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चूज़ योर प्लेटफॉर्म। देन हम रिकमेंडेड जो आ रहा है इंस्टॉलर इमेजेस, इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा जो पेज है वो नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं kali Linux 2022.4 का चेंज लॉग, यहाँ पे आपका 64 बिट भी है और 32 बिट भी है। तो आप अपने सिस्टम के अकॉर्डिंग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ कि हम कैसे चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, हम अपना जो फाइल मैनेजर है उसको ओपन करेंगे, यानी आपका जो दिस पीसी होता है उसको हम ओपन कर लेंगे। तो मैं सिंपली अपना फाइल मैनेजर ओपन कर लेता हूँ। इस पर मैंने अपना जो दिस पीसी है उस पर राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे हम प्रॉपर्टीज़ पे चले जाएंगे। तो आप देख सकते हैं सेटिंग्स कुछ खुलेंगी। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे हमारा जो सिस्टम टाइप है वो 64 bit operating system x sixty four based processor आ रहा है। तो इसका मतलब हमारा जो प्रोसेसर है वो 64 बिट सपोर्ट करता है फाइल को। तो सिंपली हम क्या करेंगे, अपने वापस से वेब पेज पे चले जाएंगे और यहाँ पे हम अपना 64 बिट वाला इंस्टॉलर फाइल डाउनलोड कर लेंगे जो कि हमारी आईएसओ फाइल है। अगर आपका 32 है तो आप 32 बिट पे जाकर कर सकते हैं उसको। तो देख सकते हैं हमारा जो डाउनलोड है वो स्टार्ट हो चुका है। इसको मैं सिंपली कैंसिल कर दूंगा क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोडेड पड़ा है। इसके बाद हम क्या करेंगे, अपना जो VirtualBox है उसको हम डाउनलोड करने के लिए जाएंगे। तो हम सिंपली VirtualBox टाइप करेंगे तो देख सकते हैं हमारा ओरेकल का कुछ लिंक खुलने वो लिंक खुल जाएगा। तो यहाँ पे हम सिंपली डाउनलोड्स पे जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो VirtualBox का 7.0.4 वर्जन है वो हमारा आज करंटली चल रहा है। तो यहाँ पे हम सिंपली अपना विंडोज़ होस्ट के लिए कर लेंगे। यहाँ पे आप बहुत सारे भी देख सकते हैं, जो आपका सिस्टम है उसके अकॉर्डिंग आप डाउनलोड कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो फाइल है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो गई। तो हम सिंपली इसको कैंसिल कर देंगे। मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोड पड़ा है तो मैं अपना जो फाइल है उसको खोल लेता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी दोनों आईएसओ फाइल और VirtualBox की फ़ाइल दोनों यहाँ पे प्रेजेंट हैं। तो सबसे पहले हम अपना जो VirtualBox है उसको इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो INSTALLATION विजार्ड है वो ओपन हो चुका है। तो सिंपली हम इसको इंस्टॉल कर लेंगे, हमें कुछ नहीं छेड़ना है इसमें। इसमें कुछ नए चेंजेस भी आए हैं वो भी आपको आगे दिखाएंगे, जो बहुत सारी चीज़ें इसने VirtualBox में अपडेट हुई हैं। तो यहाँ पे हम सिंपली फिनिश पे क्लिक करेंगे। इसके बाद देख सकते हैं हमारा जो कुछ इंटरफेस है कुछ डिफरेंट हो गया है पहले से जो पुराने वर्जन में था। तो यहाँ पे हमें सिंपली कुछ नहीं करना, हमें न्यू पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम डालेंगे नेम में KALI LINUX।
इसके बाद आप देख सकते हैं नीचे आपको आईएसओ इमेज का कुछ ऑप्शन बना रहे हैं, वहाँ पे हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अदर्स लिखा रहा है राइट एरो पर क्लिक करने के बाद। तो यहाँ पे हम सिंपली आईएसओ फाइल को अपनी सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर भी आपने सेव करी हो डाउनलोड्स में आपके मिल जाएगी आपको। तो मैं फाइल को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो सिलेक्ट करने के बाद सिंपली हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। देन यहाँ पे आप देख सकते हैं हमसे रैम मेमोरी और प्रोसेसर के कोर्स सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है। तो मैं दस जी बी के अप्रॉक्स अपनी रैम दे दूँगा। तो आपके सिस्टम पे डिपेंड करेगा कितनी आपके अवेलेबल है, तो उतनी आप दे दीजिएगा। देन यहाँ पे हम अपने कोर को सिलेक्ट कर लेते हैं, देन नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद देख सकते हैं हमारा create a new hard disk करके आ रहा है ऑप्शन। तो यहाँ पे हम सिंपली अपना जितना स्टोरेज देना वो दे देंगे। मैं पचास जी बी के अप्रॉक्स दे देता हूँ। देन यहाँ पे हम अपने नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद देख सकते हैं हमारा जो समरी आ गया है, तो इसका मतलब हमारा जो kali linux का बूटेबल सिस्टम है वो क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो सक्सेसफुली kali linux क्रिएट हो गई है। तो यहाँ से हम सिंपली स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा लोड होने में, तो इसके लिए हम थोड़ा सा वेट करेंगे। तो देख सकते हैं हमारा जो न्यू विंडो है VirtualBox की वो ओपन हो चुकी है। तो यहाँ पे हमारा जो kali linux है वो INSTALLATION स्टार्ट हो गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे कुछ ऑप्शंस आ रहे हैं। तो यहाँ पे हम ग्राफिकल इंस्टॉल पे चले जाएंगे। इसके पहले मैं अपना फुल स्क्रीन कर लेता हूँ डिस्प्ले को। तो देख सकते हैं हमारा जो kali linux का जो INSTALLATION विजार्ड है वो बूट होना शुरू हो गया। तो हम इसके लिए हम थोड़ा सा वेट करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे जो ऑप्शन है वो आ गए हैं। तो यहाँ पे हम सिंपली अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद अपनी कंट्री को सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं इंडिया से बिलोंग करता हूँ। इसके बाद हमारा जो कीबोर्ड टाइप वो डिफ़ॉल्ट रहेगा अमेरिकन इंग्लिश। देन थोड़ा सा वेट करेंगे इसके लिए। तो देख सकते हैं हमारा जो लोडिंग एडिशनल कंपोनेंट्स है वो वाला प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। तो इसके लिए हम थोड़ा सा वेट करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो होस्ट नेम है वो हम खाली छोड़ देंगे। तो यहाँ पे हमारा जो डोमेन नेम है वो भी हम खाली छोड़ देंगे। आपका कुछ है तो आप डाल दीजिएगा। यहाँ पे हम अपना फुल नेम डाल देते हैं यूज़र अकाउंट के लिए। तो मैं अपना chetan techzone डाल देता हूँ। इसके बाद सिंपली हम नेक्स्ट नेक्स्ट करके पासवर्ड सेट कर लेंगे अपना, जो भी आपको रखना चाहें। इसके बाद कंटिन्यू करेंगे। तो थोड़ा सा हम इसके लिए वेट करते हैं, हमारा पार्टीशनर है वो स्टार्ट हो जाए जब तक। तो देख सकते हैं हमारा जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे सिंपली हमें कुछ ऑप्शंस देख रहे हैं। तो यहाँ पे हम गाइडेड यूज़ एंटायर डिस्क पे जाएंगे। तो यहाँ पे हम सिंपली अपना जो पार्टीशन है वो अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग चूज़ करेंगे। अगर आप नए यूज़र हैं तो आप ऊपर वाले ऑप्शन पे जा सकते हैं, जो कि हमारे सारे पार्टीशन एक में ही होंगे। तो मेरे को थोड़ा सा एक्सपीरियंस है तो मैं सेकंड वाला ऑप्शन यूज़ करूँगा। तो यहाँ पे हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। इसके बाद देख सकते हैं हमारा जो finish partitioning and write changes वाला डिस्क है ऑप्शन को सिलेक्ट करके एंटर करेंगे। यहाँ पे आप येस को सेलेक्ट करके कंटिन्यू कर दीजिएगा।
तो हमारा जो पार्टीशन वाला प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो बेस सिस्टम है वो इंस्टॉल होना शुरू हो गया। इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो इस पार्ट को मैं स्किप कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो सिलेक्ट एंड इंस्टॉल सॉफ्टवेयर वाला प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। तो इसमें हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऑप्शन आ रहे हैं। यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं छेड़ना है, सिंपली आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो ये थोड़ा मेन प्रोसेस है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जीनोम और के डी प्लाज्मा जो आप इंस्टॉल करना चाहे वो भी कर सकते हैं, बट मैं कुछ नहीं करूँगा, सिंपली हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, तो इस पार्ट को मैं भी स्किप कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप सिंपली देख सकते हैं हमारा जो सिलेक्ट एंड इंस्टॉल सॉफ्टवेयर वाला प्रोसेस है वो भी कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हमें अपना जो इंस्टॉलिंग ग्रब बूट लोडर वाला प्रोसेस है वो स्टार्ट हो गया। तो यहाँ पे हम सिंपली क्या करेंगे, install grub boot loader in the master boot record, yes को सेलेक्ट करके कंटिन्यू कर देंगे। देन यहाँ पर अपना जो डिस्क है उसको सेलेक्ट कर लेंगे, फिर हम कंटिन्यू कर देंगे। तो देख सकते हैं हमारा जो ग्रब बूट लोडर है वो भी इंस्टॉल होना शुरू हो गया। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, ज़्यादा नहीं लगेगा। तो देख सकते हैं हमारा जो INSTALLATION है वो फिनिश होना भी स्टार्ट हो गया है। तो ये हमारा इस INSTALLATION प्रोसेस का लास्ट प्रोसेस है, लास्ट पार्ट है। तो इसमें थोड़ा सा हम टाइम देंगे इसको। तो देख सकते हैं हमारा जो INSTALLATION है कंप्लीट हो चुका है। तो सिंपली यहाँ पे हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो KALI LINUX है वो सक्सेसफुली बूट होना शुरू हो गया है। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो लॉगिन पेज है वो ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे हम अपना यूज़र नेम है, सिंपली अपने जो यूज़र नेम सेलेक्ट टाइप किया था, तो मेरा chetan techzone था, तो उसका यूज़र नेम सेलेक्ट हुआ था चेतन, तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा। इसके बाद मैं अपना पासवर्ड डाल दूँगा जो भी मैंने डाला था। तो आप सभी देख सकते हैं हमारा जो KALI LINUX है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। तो ये थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है, तो इसके लिए हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो देख सकते हैं हमारा जो KALI LINUX की होम स्क्रीन है वो आ चुकी है। तो हमारा KALI LINUX 2022.4 install हो चुका है सक्सेसफुली। तो ये टर्मिनल कुछ ऐसा दिखता है इसमें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली टेक रिलेटेड वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें। और मैंने बताया था VirtualBox का कुछ अपडेट आया है तो उसमें हमारा बहुत अच्छा फ़ायदा है। तो इसमें आप देख सकते हैं हमें इंटरनेट की सेटिंग्स करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, जो कि हमें लास्ट VirtualBox के वर्जन में करनी पड़ती थी। तो इसमें ये थोड़ा बेनिफिट है कि हमें अपने नेटवर्क को सेट नहीं करना पड़ता, तो हम डायरेक्टली इंटरनेट को यूज़ कर सकते हैं। तो बस आज इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए have a nice day, bye bye.